यो सो गाइस कैसे हो आप लोग? मैं हूँ Shabd and welcome back to my channel so guys हमारा आज का टॉपिक है V seven normal so guys जैसा कि आपको याद हो, मेरा पिछला वीडियो था ट्राइमैक्स पर तो मेरा नया वीडियो आ चुका है और ये है Pilot V seven normal non refillable पर। सो गाइस मेरे पास अभी यहाँ पर रिफिलेबल वाला भी है, लेकिन आज हम लोग वीडियो करेंगे नॉन रिफिलेबल वाले का। और फिर मैं एंड में बताऊँगा आपको कि मेरा नेक्स्ट कंटेंट क्या है। सो गाइज़ पहले मैं आपको बता दूँ इसमें हम लोग, इस वीडियो में हम लोग क्या क्या देखने वाले हैं। सो गाइज़ सबसे पहले हम इसकी बिल्ड क्वालिटी चेक करेंगे कि ये कैसा है मतलब बिल्ड क्वालिटी में अच्छा है या नहीं। फिर हम इसकी क्या कहते हैं, फिर हम इसकी ग्रिप को चेक करेंगे मतलब कंफर्टेबिलिटी ग्रिप और हैंड राइटिंग कैसी बनती है ये सब। और फिर वाटर प्रूफ टेस्ट करेंगे। सो गाइज़ अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा प्लीज़ गाइज़ अभी तक तीन लोगों ने बस सब्सक्राइब किया है, लेकिन मुझे और सब्सक्राइब की ज़रूरत है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। और मैं आपके लिए ऐसी और अच्छे अच्छे कंटेंट्स लाता रहूँगा। सो गाइज़ सबसे पहले हम देख लेते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी सो यहाँ पे आ चुका है मेरे पास। तो यहाँ पे ये बहुत ही स्लिम सा है, एकदम बिल्कुल स्लिम सा है। और यही बात इसकी मेरे को सबसे अच्छी लगती है। गाइस इसको मतलब पकड़ते तो थोड़ा ऐसे पकड़ते हैं लिखते वक्त तो थोड़ा प्रोफेशनल फील आता है। गाइस ये बहुत पतला है तो अगर आप तो अगर इसे पॉकेट में रख कर मतलब शर्ट की पॉकेट में रखते हैं तो मतलब एक एलिगेंट सा लुक आता है। बड़ा एलिगेंट सा लगता है। सो गाइस मेरे को बहुत पसंद आता है इस वजह से। और ये क्या कहते हैं बिज़नेस या जॉब वाले लोगों के लिए सबसे बेस्ट होता है। और स्टूडेंट्स के लिए ये वाला बेस्ट होता है कार्ट्रिज वाला। सो गाइज़ ये उससे महँगा भी आता है, ठीक है, और वो सस्ता आता है रिफिलेबल भी होता है। इसीलिए उसे उसे बच्चों के लिए बनाया गया है मतलब स्टूडेंट्स के लिए, और इसे ब, इसे बड़े लोगों के लिए मतलब टीनेज या एडल्ट्स सो गाइज़ मेरे को पेन की बहुत सारी चीज़ें जिनमें से मुझे पसंद है। अब देखो, इस पे यहाँ पे कितना आ, अच्छा सा यहाँ पर पायलट लिखा है मतलब पायलट का यहाँ पे लोगो है और फिर पायलट लिखा है, फिर यहाँ लिखा है प्योर लिक्विड इंक, यहाँ लिखा है V seven HITECHPOINT zero point seven. Guys बड़ा मतलब इतना अच्छे से लिखा हुआ है, इतना गोल्डन येलो कुछ ऐसे कलर होता है इसका, अच्छा सा लगता है जब ये जो ये लिखा होता है। फिर यहाँ पे आपको इसकी कैप पे दिखा देता हूँ।
सो गाइज़ I hope आपको कैप दिख रही होगी। तो यहाँ पर देखो पायलट ऐसे लिखा हुआ है और उसके बाद यहाँ पे एक लग्जर लिखा हुआ है। देखो लग्जर, क्योंकि पायलट के जो सामान होते हैं, मतलब पायलट की जितनी भी चीज़ें होती हैं, सबको लग्जरी इंडिया तक पहुंचाता है। इसको लग्जरी टेली वो इसको लग्जरी मतलब ट्रांसपोर्ट करता है और लग्जरी हमारे पास पहुंचाता है। सो गाइज इसीलिए इस पे लग्जर लिखा हुआ है। तो गाइज यहाँ पर हमारे इंक, यहाँ पे एक इंक टैंक हमें मिलता है। हमें यहाँ पे एक इंक टैंक देखने को मिलता है जिसमें बहुत सारी इंक होती है। और बता दूं पहले, ये रिफिलेबल नहीं है। हाँ, एक तरीका होता है रिफ़िल करने का, लेकिन वो मैं आपको बाद में आगे चलते चलते बताऊंगा। सो गाइज़ यहाँ पर यहाँ ये इंक टैंक होता है, यहाँ से आप इंक देख सकते हो कितनी बची है। सो गाइज़ मुझे अच्छी चीज़ लगी। और फिर यहाँ पे चलो मैं आपको एक बात बता ही देता हूँ। सो गाइज़ देखो इसकी जो इसकी लिक्विड इंक होती है, तो यहाँ पर आप अभी इस वाले पोर्शन को देखो जहाँ पे we seven ये लिखा हुआ है, ये जो we seven जहाँ पे लिखा है वहाँ पे फोकस करो आप। अरे फोकस नहीं आ रहा गाइज, एक minute, focus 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 focus, अरे फोकस तो हो जा। हाँ, तो यहाँ पे जो we seven लिखा है उस पर फोकस करो। तो गाइज ये देखो, देखो इंक आ गई, इंक भर गई, मतलब ये सेटिस्फाइंग सा, मतलब अच्छा सा लगता है। और पहले तो जब भरी होती है इंक तो यहाँ तक होती है, लेकिन जब आपकी इंक ख़त्म हो सक हो जाती है तो आप ऐसे करके कर सकते हो, तो अच्छा लगता है मतलब। ठीक है, उसके बाद आज अभी यहाँ पे मेरे पास ब्लू अवेलेबल है, इसका एक ब्लैक भी आता है, रेड आता है और ग्रीन आता है। सो गाइज इसमें यहाँ पर टिप पर एक मिनट मैं आपको दिखाता हूँ। हाँ तो गाइज गाइज वैसे दिखेगा नहीं, लेकिन मैं ट्राई करता हूँ दिखाने का। गाइज फोकस नहीं हो पा रहा है, कुछ ज़्यादा ही छोटा है ये। फोकस हो जा, फोकस।
गाइस फोकस नहीं हो पा रहा है। एक मिनट मैं ट्राई करता हूँ। गाइस अभी मैं एक और, एक दो बार और ट्राई कर लेता हूँ, उसके बाद अगर नहीं होता है तो फिर मैं आपको ये नहीं दिखाऊँगा, मैं आपको बता दूँगा। एक बार बस ये फोकस हो जाए। गाइस नहीं हो रहा फोकस, बहुत छोटा है, छोटा पार्ट है इसलिए फोकस नहीं हो पा रहा, नहीं हो पाएगा। सो गाइस ये जो टिप होती है ना, यहाँ पर इस जगह पर एकदम एंड पे, मतलब एकदम एंड पॉइंट पर थ्री ऐसे डिम्पल होते हैं, डॉट्स होते हैं, ऐसे तीन साइड पर डॉट्स होते हैं, मतलब जो इस इंक को अंदर की तरफ करते हैं। मतलब कह लो जैसे ऐसे ज़ोर से डॉट दबाएँ करेंगे तो मतलब ऐसे नीचे चला जाता है ना थोड़ा, तो वैसा ही बना हुआ है इस पर, और वो उसे ही डिम्पल्स कहते हैं। तो गाइज इन डिम्पल्स से होता क्या है, ये डिम्पल्स आगे मतलब डिम्पल्स की वजह से इसकी टिप थोड़ी अलग सी हो जाती है। देखो मतलब ये दिखेगा नहीं, लेकिन इसकी टिप की शेप एक हेक्सागन जैसे हो जाती है। एक मिनट में, ओके गाइस हेक्सागन नहीं, असल में इसकी शेप हो जाती है, एक मिनट गाइस। तो गाइस इसे ट्रायंगल प्लस हेक्सागन भी कह सकते हैं। तो गाइस इससे राइटिंग इसकी बहुत स्मूथ और अच्छी सी बनती है। ये जापान जापान ने इसका देखो, मैं आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ गाइस। यहाँ पे अगर आपको दिख रहा हो तो यहाँ पे जापान लिखा हुआ है, क्योंकि ये पेन जापान में बना है। और वो जो कार्ट मतलब we seven pilot के जितने भी प्रोडक्ट होते हैं शायद वो सारे के सारे जापान में बने हैं, क्योंकि गाइस we seven cartridge वाला भी जापान में बना है, यहाँ पे लिखा भी हुआ है। गाइस ये फोकस होगा नहीं, ट्राई कर लेता हूँ। गाइस इसमें कुछ ज़्यादा ही लाइट में लाइट लिखा हुआ है, इसलिए दिख नहीं रहा होगा। बहुत लाइट लिखा है गाइस, नहीं दिखेगा। इसमें थोड़ा डार्क लिखा है तो दिखेगा। सो गाइस मेरे को बड़ा ही अच्छा लगता है, पतला सा एकदम, और जब पकड़ते हैं तब भी एकदम अच्छा सा लगता है। तो मैं आपको इससे कुछ लिख कर दिखाता हूँ। सो सो गाइज़ अब इसका स्मज टेस्ट भी कर लेते हैं। और गाइज़ जैसा कि मैं बता रहा हूँ, ये स्मज हो भी सकता है। गाइज़ एक्चुअली इसमें प्रॉब्लम है, ये असली स्मज नहीं है इसका। अगर आप इसे ख़रीद के स्मज करके ट्राई करोगे तो स्मज नहीं होगा। क्योंकि ऐसे क्विक ड्राई पेन है। एक्चुअली मेरा इसलिए स्मज नहीं हो रहा क्योंकि मैंने इस पर एक्सपेरिमेंट कर रखा है, जिससे इसकी इंक जो जित, जो लिक्विड होती है, वो जितनी नॉर्मल लिक्विड होती है उससे ज़्यादा लिक्विड कर दिया मैंने। सो गाइज़ इस वजह से ये स्मज होता है। सो गाइज़ अगर आप इसे ख़रीद के लाओगे और उस पर एक्सपेरिमेंट नहीं करोगे मतलब जो नॉर्मल वाला होता है तो वो वो बिल्कुल स्मज नहीं होता। सो गाइज़ इसका वाटर प्रूफ टेस्ट भी हम कर लेते हैं। और गाइज़ मैंने जब इससे लिख कर देखा मतलब पेन को रोकने का मन नहीं कर रहा तो बहुत स्मूथ चल रहा है। लिटरली गाइज़ बहुत स्मूथ है। सो गाइज़ अभी इसका वाटर प्रूफ टेस्ट करके देख लेते हैं। सो सो गाइज़ देख सकते हो आप मतलब ये दिखेगा नहीं वैसे, मैं आपको ज़रा पास से दिखाता हूँ। सो गाइज़ देख सकते हो मतलब बहुत ज़्यादा ही स्मज हो गया है पानी से। और जैसा कि हम सबको पायलट की प्रॉब्लम पता ही है, ये वाटर प्रूफ नहीं होते हैं। वे, और वैसे भी ये वो है, क्या कहते हैं एक्सपेरिमेंट वाला पेन है तो, तो और ज़्यादा स्मज होगा। सो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ zero point five M M nib size. और गाइज़ ये हमारा पायलट की तरफ़ से आने वाला V seven normal. So guys बिल्कुल भी मतलब बिल्कुल भी वाटर रेजिस्टेंट नहीं है, मत समझना। वाटर प्रूफ तो बिल्कुल नहीं है, वाटर इस पर पूरा असर करता है। और अभी मैं आपको इसकी ब्लीडिंग भी दिखा देता हूँ। जब पानी लगाते तो कितनी ज़्यादा ब्लीडिंग होती है, देखो मतलब पूरा पीछे एकदम मस्त शानदार सा दिख रहा है, इतना स्मूथ दिख रहा है मतलब। तो गाइस बिल्कुल भी वाटर प्रूफ नहीं है, और वो भी वाटर प्रूफ नहीं है। अपना जो वी सेवन कार्ट्रिज होता है वो भी बिल्कुल स्मूथ नहीं है, मतलब स्मज प्रूफ नहीं है। सो गाइज मतलब मेरे को ये पेन वैसे अच्छा लगता है, लेकिन बस स्मज की वजह से मेरे को पस मतलब बस वाटर रेजिस्टेंट ना होने की वजह से मेरे को नहीं पसंद है। वैसे आपको वैसे वैसे भी अपना वर्क कहाँ पानी के आसपास ले जाना होगा, तो वैसे तो ये पेन अच्छा ही है, लेकिन तब भी अगर आप वाटर प्रूफ पेन चाहते हो तो इसको तो बिल्कुल ही मत लेना। लेकिन ये बाकी सब चीज़ों में, हर चीज़ में बेस्ट है। अगर वाटर प्रूफ भी इसको दे दिया होता पायलट ने तो इसको तो हराना मतलब मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन था। अनबीटेबल पेन था ये, क्योंकि इसमें हर चीज़ है जो एक नॉर्मल पेन में होनी चाहिए। स्मूथ भी है, ठीक है। स्मूथ तो होना ही चाहिए पेन को, उससे तेज़ राइटिंग बनती है, ठीक है। स्मूथ तो है, और अपना स्मज प्रूफ भी ऑलमोस्ट, क्योंकि मेरा तो एक्सपेरिमेंट एक्सपेरिमेंट वाला है, वैसे ये स्मज नहीं होता है। सो गाइज़ मुझे पेन बहुत अच्छा लगा, और अगर आपको ये आज की वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना। और अगर ये आपको पेन पसंद आता है तो आप बता देना मेरे को कमेंट में। आ, वैसे गाइस कमेंट बंद होता है, लेकिन कभी कभी मैं खोल देता हूँ, तो जिस पे खुला होगा उसमें बता देना। मैं इसका आपको फिर जिस जिस वीडियो के कमेंट में बताओगे उसके नेक्स्ट वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे दूँगा आपको। सो गाइज़ अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक शेयर कर देना, और गाइज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो यार। गाइज़ बहुत कम आ, मतलब सब्सक्राइबर्स है, और मैं जानता हूँ इसमें बहुत ऐस मतलब आधे से ज़्यादा जनता देखती है लेकिन सब्सक्राइब नहीं करती। प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो गाइज़। आपको अगर अच्छे कंटेंट देखने हैं तो गाइज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। देखो गाइज़ इतने चैनल है, आपने उनको सपोर्ट किया तो मैं एक सपोर्ट दे दोगे मेरे को तो क्या हो जाएगा। सो गाइज़ प्लीज़। और गाइज़ मैं आगे ही ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस लाता रहूँगा। और अब याद से सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देना। और मैं आपसे मिलता हूँ अपनी नई वीडियो में किसी और कंटेंट के साथ। Till then bye bye, stay safe, be happy, yo.